हाय, ये है आरवी डिजिटल computer टेक्नोलॉजी का COMPUTER CLASS और हम लोग क्लास में पीछे थ्योरी ही पढ़ते आए हैं और इसके बाद हम लोग अभी भी थ्योरी ही पढ़ेंगे। थोड़ा सा और बचा है, उसको हम लोग ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल पे चलते हैं, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखिए, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरा देखिए, काफ़ी मेहनत लगता है बनाने में, तो निवेदन है एक बार उसको अच्छे से देखिए, तब समझ में आएगा कि नहीं हमने क्या बनाया, ठीक है। चलिए हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। हम लोग सेकेंडरी मेमो, प्राइमरी मेमोरी पढ़ लिए थे, secondary मेमोरी की बारी है, ठीक है। secondary मेमोरी में क्या है, आइए हम लोग समझते हैं। प्राइमरी मेमोरी में क्या क्या था भाई? रैम था, हाँ, और दूसरा क्या था? रोम, यही था ना। अब हम लोग पढ़ेंगे secondary मेमोरी, है ना। प्राइमरी प्राइमरी मेमोरी का हमने पहले ही बता दिया है, COMPUTER स्टार्ट करने के लिए वही ज़रूरी होता है, ठीक है, उसके बगैर COMPUTER स्टार्ट ही नहीं होगा, ठीक है। चलिए ये हो गया। चलिए हम लोग समझते हैं secondary मेमोरी, ठीक है। यह COMPUTER का द्वितीय मेमोरी है और इसी में पूरा डाटा आप रखते हैं, ठीक है। विंडोज ओएस, विंडोज ओएस या कोई और एप्लीकेशन, है ना, या कुछ और सॉफ्टवेयर जो भी आप रखते हैं, है ना, secondary मेमोरी में ही रखते हैं। या आप इस तरह से कह सकते हैं कि आप जो अपना डाटा या अपना सॉफ्टवेयर अलग से रखेंगे तो secondary मेमोरी में ही रख पाएंगे। प्राइमरी मेमोरी तो पहले से ही COMPUTER के लिए फिक्स है, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, वो सिर्फ सहायता के लिए है, ठीक है। तो secondary मेमोरी की स्टोरेज क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, थोड़ा से लेकर के ज़्यादा, मतलब बीस जी बी लेके दस जी बी, बीस जी बी, चालीस जी बी, अस्सी जी बी, एक सौ साठ जी बी से लेकर मतलब टी बी में है चला जाएगा, ठीक है। अब लोग हम, हम लोग उसमें समझते हैं। आइए, पहला है CD, CD, ठीक है। CD को देखा जाए तो इसको रीड ओनली मेमोरी भी कहा जाता है। CD की तीन क्वालिटी आती है, ठीक है, समझिए, आर, ठीक है, और उसके बाद रोम होता है और डब्ल्यू आर होता है, ठीक है। तीन क्वालिटी। Are मतलब एक बार आप राइट कर सकते हैं, आप मार्केट में जाएंगे तो कच्चा बोलते हैं सादा, हमें CD का कैसेट चाहिए था, तो सादा CD, CD का कैसेट आपको दे देता है और आप ला करके सॉफ्टवेयर के द्वारा COMPUTER में लगा करके बर्न कर सकते हैं या उसमें डाटा रख सकते हैं, ठीक है। तो उसको, उसके लिए आर होता है, ठीक है। और एक होता है रोम, रीड ओनली मेमोरी, ये कंपनी से ही बन के आता है, उसमें डाटा भरा रहता है, सॉफ्टवेयर के लिए ज़्यादा यूज होता है, या कोई अपना एप्लीकेशन डाल के देती है या अपना डॉक्यूमेंट देती है कंपनी, तो वो रोम में डाल के देती है, ठीक है। और एक आता है डब्ल्यू आर, है ना, Read and write, write and read या रीड एंड राइट, ठीक है। एक बार आप रीड करके आप उसको इरेज कर सकते हैं, फिर उसमें लिख सकते हैं या रख सकते हैं, ठीक है। सेम उसी तरह DVD में भी तीन क्वालिटी, आर, रोम और डब्ल्यू आर। आपको समझ में आया कि नहीं? अभी
नहीं, आर वाला।
आर वाला ना समझ में आया। आर वाला का मतलब बयल कि जब मार्केट में जीबा ना तो CD और DVD सादा एकदम कच्चा, मतलब सादा, उसमें कुछ ना रहेला, मिलला मार्केट में, है ना। जइबा अगर कबा कि हमके सादा कैसेट दे दा DVD का CD का, तो आपको सादा देगा एकदम, उसमें कुछ भी नहीं रहेगा। आप उसमें डाटा रख सकते हैं। और कैसे रखेंगे? COMPUTER के DVD में लगाएंगे, है ना। DVD COMPUTER में भी लगा रहता है, DVD राइटर, है ना, उसमें लगाएंगे और एक बर्न सॉफ्टवेयर के द्वारा आप उसमें प्रोग्राम जो भी रखना चाहते हैं रख देंगे। शादी उदी का कैसेट देख ले हुआ, CD वाला DVD वाला, है ना, DVD वाला वो किस में रहेला? आर वाले में रहेला। आर वाले में, चूँकि पहले सादा कैसेट खरीदन लोगन, फिर उसमें शादी विवाह के जौन भी, अ, ड-, अ, फोटो वीडियो रहेला कुल में डाल देवन, समझ आ गल। और रोम मतलब कंपनी से ही बन के उनमें पहले ही से डाटा आ जाला, वो रोम होला। जैसे अब मान के चला COMPUTER का मदरबोर्ड आ गल, मदरबोर्ड का ड्राइवर कंपनी रोम में देवले, कहाँ देवले? रोम में। एकर कैटेगरी हो गल रोम। और एक डब्ल्यू आर बताई दिली, रीड एंड राइट, मतलब एक बार आप उसमें लिख सकते हैं, मतलब रख सकते हैं, फिर उसको इरेज कर सकते हैं, फिर या रख सकते हैं, ठीक है। समझ आया ना? समझ आया तो बताइए। ठीक, एक बार इसको हम लोग इमेज में दिखाते हैं, CD एंड DVD. एक चीज़ और थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं। एक आ जाता है BLU RAY. BLU RAY का नाम सुने हैं? BLU RAY जोन है अभी लेटेस्ट आयल हल एकरे बाद, लेकिन धीरे धीरे अभी वो का अस्तित्व खत्म होता। ये भी एक CD DVD की तरह ही होला, है ना। हेकर कैपेसिटी कम होले, हेकर कैपेसिटी ज़्यादा होले DVD का, आ ये BLU RAY के एहू से ज़्यादा कैपेसिटी होले। आइए हम समझाते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए, ये है CD, क्या है ये? यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है C D R D V D R, यहाँ देखिए आर लिखा हुआ है ना, यहाँ पे भी देखिए आर लिखा हुआ है, है ना, C D R D V D R, और ये है आपका BLU RAY, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कितना लिखा है, सात सौ एम बी मेगाबाइट इसकी कैपेसिटी, मतलब एकर क्षमता, एमे कितना जगह हुआ सात सौ एम बी तक।
सात सौ।
इस पे लिखा रहता है ना। और यहाँ पर हम अभी बताए थे ना कि आर, आर मतलब एक बार आप इसमें रख सकते हैं प्रोग्राम, दोबारा नहीं रख सकते, इसलिए इसको आर लिख के आता है यहाँ पे। CD आर मतलब कच्चा है, आप खरीदे मार्केट से, फिर उसके बाद ठीक है। DVD में आते हैं। DVD में देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, चार दशमलव सात जीबी, मतलब पाँच जीबी का ये कैसेट होता है, पाँच जीबी का मतलब इसका कई गुना हो जाएगा, आ, करीब सात आठ गुना हो जाएगा, इतना ज़्यादा इसमें जगह है। अब समझिए तो ये सात सौ एम बी मतलब है कमरवे भर इनके एक पास जगह है, और जीबी का मतलब है पूरा घरवा भर जगह एक पास है, तो इसमें ज़्यादा आएगा डॉक्यूमेंट फाइल जो जितना DVD गाना वीडियो भरवा कुल एमेन ज़्यादा से ज़्यादा आई, हेमेन कम में आई, समझ में आ गल कि ना, एमें कम जगह होला, एमेन ज़्यादा जगह, ठीक। ये हम बता दिली आर को क्वालिटी हो गए। एक BLU RAY आता है, BLU RAY जो है अब नहीं है उतना मार्केट में है, लेकिन बहुत कम यूज होता है, अभी ये भी यूज होता है, बहुत कम यूज होता है, है ना। BLU RAY की जीबी कितनी कैपेसिटी है, पचास जीबी है ना, पच्चीस जीबी, पचास जीबी, सौ जीबी तक भी आती है, इससे ऊपर भी आती है, है ना। इसमें लेयर के हिसाब से होता है, लेकिन हमने उठाया जो इसमें पचास जीबी। सोचिए इसका और इससे कई गुना ज़्यादा हो गया, मतलब करीब समझिए तो ये दस गुना ज़्यादा, इसका दस गुना। और इसमें जानते हैं एच डी वीडियो भर सकते हैं, एच डी गाना वीडियो जान ला का वाला, एकदम क्लीन दिखाई। मार धाड़ वाले पिक्चर देख लो ना, तो मार धाड़ वाले पिक्चर मजा वाले कहाँ देखे में, एकदम एच डी में। तो एच डी इसमें चलता है, इसमें एच डी उतना नहीं रहता है, रहेगा क्लियर ही रहेगा, लेकिन एच डी नहीं रहता है, ठीक है। समझ में आया, आगे बढ़ें, ठीक है। अब है हम लोगों का क्या, HDD और SSD. H D H D D का मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव, ठीक है, और इस, ये है SSD solid state drive, ठीक है। ये जो है इसकी अपेक्षा अब बता देते हैं आपको, जैसे देखिए ये है हार्ड डिस्क और ये है SSD, ठीक है। हार्ड डिस्क भी क्या है, COMPUTER का SECONDARY MEMORY है, ये भी है क्या है, सेकेंडरी मतलब दूसरी मेमोरी है ना। अब समझते हैं कि देखिए हार्ड डिस्क थोड़ा पुराना वर्जन हो गया, हार्ड डिस्क पुराना वर्जन हो गया, अब ई जो है नया चल रहा है, SSD नया आ गया है मार्केट में, ठीक है। अब समझिए ये हार्ड डिस्क है HDD, ठीक है, ठीक है, H D D hard disk drive. Hard का मतलब ये ऊपर पूरा स्टील से बना हुआ है, ठीक, ठीक है। डिस्क, इसके अंदर डिस्क है, है ना, इधर दिखाते हैं हम आपको डिस्क, ये देखिए यहाँ पे डिस्क है, दिख रहा है ना, उसके अंदर वहाँ का हम पार्ट हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए डिस्क है, है ना, और ड्राइव, ये देखिए ये यहाँ पे हेड लगा हुआ है, देख रहे हैं ना, हेड लगा है, क्या बोलते हैं इसको, हेड। ये जब ना, जब ये सीढ़ियाँ घूमता है गोल गोल ना, DVD ये डिस्कवा बहुत तेज घूमता है, तो ये जो है अब जहाँ जैसे अब मान लीजिए आपने डाटा यहाँ पे COMPUTER सेव किया है ना, डाटा इस जगह पे सेव किया है इस लोकेशन में, तो ये ड्राइवर अपने से यहाँ पे आ जाएगा। अगर डाटा यहाँ सेव किया तो ये अपने से यहाँ आ जाएगा, बस ये यहाँ से यहाँ तक ही आएगा ऐसे ऐसे। और जब कोई काम नहीं रहता है तो यहाँ आके कोनवा में चुपचाप बैठा ला कि कोनो काम है ना हमके, ले चलाओ, ठीक है। अब जब आप जैसे ही उसमें लगाएंगे डाटा लेने के लिए तो भड़क उठ जाए, अरे सरवा कौन कुछ लगा दिया उसका मेन, अब तुरंत आके इसमें लग जाता है, खोजी का मंगले है। अब यहाँ से अपना खोज के डाटा देता है। अब देखिए इसमें तीन लेयर है, एक दो तीन, तीन लेयर। हम पहले भी बताए थे कि हार्ड डिस्क में 500 जीबी से ऊपर जब जाता है, है ना, 500 जीबी से ऊपर जाता है तो लेयर वन लेयर वाइज हो जाता है, मतलब एक और CD लगाते हैं और कैपेसिटी बढ़ाते हैं तो और एक और लेयर लगाते हैं, मतलब तीन प्लेट इसमें देखिए फिलहाल दिख रहा है, चार चार पाँच पाँच प्लेट लगाते हैं, लेकिन उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, है ना। अब इसमें हेडवा में जो है दो मुंह होता है, ऐसे होता है, 500 जीबी के हार्ड डिस्क में देखें तो दो मुंह ऐसे होता है, है ना। अब ये प्लेटवा के बीचवा में ऐसे रहेगा, नीचों से रीड करता है, ऊपरों से रीड करता है, है ना। अभी पहले कैसेट जानता रहा कि ना, कैसेट वैसेट के नाम सुन लेला, पहले बाजा वाजा बजत रहा, रील वाला कैसेट रहा, है ना, वो मेन साइड पलट पलट के गाना बजा वाला सिस्टम रहा, जैसे एक साइड हमके लगा था चार से पाँच गाना बजत रहा, जब गाना खत्म हो जाए तो फिर उलट के पलट के फिर दूसरे साइड लगा हो जाएगा, साइड ए साइड बी। तो इसमें भी वही सिस्टम समझिए है कि इस साइड भी डाटा राइट रीड राइट करता है और इसके नीचों से रीड राइट करता है, ठीक है। तो ये हो गया हार्ड डिस्क, ठीक है। इसमें अब आइए पहले समझते हैं। अब इसमें जो है समझिए तो ये एक मोटर यहाँ लगा हुआ है और यहाँ पे भी ये समझिए एक तरह का मोटर ही होता है, ये ड्राइवर का है मोटर, बस खाली यहाँ से यहाँ तक लोकेशन लेके आता है, है ना। जब कोई काम ना रहा तो लिया के चुपचाप बैठा दे, चुपचाप बैठे जखन यहाँ से हिलिए मत, यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। और इससे ज़्यादा यहाँ तक आएगा। और जब एक दिमाग खराब होला तो खिटरी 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 हमके डाटा ना मिलत है, तब आपको समझ में आया कि हार्ड डिस्क खराब हो गई। हार्ड डिस्क कभी कभी जब खराब हो जा, होने लगती है ना तो ये जो है ना खिटखिटाता है इसी में, तो सुनेंगे तो खिट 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 करता है, तो यही करता है, यहाँ से यहाँ हमके ना मिलत डाटा, हमके ना मिलत डाटा, ठीक है। तो यहाँ से एक मोटर ये हो गया, एक मोटर समझिए ये हो गया, है ना। अभी खूब तेज घुमाएगा और ये भी अपना जो करंट लेता है ये लेता ही है। फिर यहाँ से डाटा को यहाँ हेड में भेजता है, हेड जो है अपने यहाँ केबल के थ्रू जो है नीचे प्लेट लगाता है, प्लेट में भेज देता है, फिर वो से वहाँ से आके मदरबोर्ड में जाता है डाटा। तो ये जो है लाइट बहुत ज़्यादा लेता है, ये लाइट ज़्यादा लेता है और ये लाइट जो है कम लेता है। ये वजन बहुत ज़्यादा है, समझिए करीब आधा किलो के वजन समझा, ठीक है, 500 ग्राम के करीब इसका वजन, ये 50 ग्राम या 100 ग्राम, इससे ज़्यादा का होता ही नहीं। ये छोटा सा है और ये बहुत बड़ा हो जाता है, है ना। और अगर एक बार ये गिर गया तो इसमें का पूरा डाटा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और ये गिरेगा, पटकेगा, फोड़ेंगे आप, कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। ये इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। अभी जैसे इससे कहेंगे, है ना, कि जैसे मान लीजिए अपने COMPUTER से आप कोई मूवी सर्च कर रहे हैं, है ना, जैसे मान ला नदिया के पार, कह रहे नदिया के पार दिखाओ, अभी अपने यहाँ से खोजेगा डाटा कहाँ है नदिया के पार, खोज ये पहले घुमाएगा, घूम के पूरा चेक कर लेगा, चेक करके वहाँ से आपको डाटा उठा के यहाँ पे भेजेगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से फिर प्लेट से होते हुए मदरबोर्ड में भेजेगा, तब आपको मिलेगा नदिया के पार। लेकिन यहाँ अगर कह देंगे ना तो यहाँ तुरंत करंट जाएगा, यहाँ से उठा करके भेजेगा, ले यहीं पे तो हो। तो ये घूमने की वजह से लेट कर देता है डाटा देने में। और ये इसमें कुछ मूविंग पार्ट, घूमने वाला कोई पार्ट तो है नहीं, डायरेक्ट यहाँ करंट देंगे, यहाँ से डाटा आपको निकाल के दे देगा। यहाँ देखिए पावर देता है, पावर देना पड़ता है इसको, है ना, और इसमें भी पावर देना होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सॉकेट होता है ये पावर का है, और यहाँ पे भी पावर का सॉकेट है। और ये जो दिया है जगह, ये केबल के लिए है, डाटा के लिए, ठीक है, ये डाटा के लिए केबल लगता है यहाँ पे। समझ में आया? ये सॉरी, ये जो है, है ना, महंगा नहीं पड़, ये महंगा पड़ता है, ठीक है, ये बहुत सस्ता है समझिए। ये अगर मान लीजिए कि आप इसका अगर एक टीबी खरीदने जाते हैं मार्केट में, ठीक है, तो आपको करीब पैंतीस सौ रुपये में मिल जाएगा ये वाला, है ना। लेकिन ये जब खरीदने जाएंगे मार्केट में तो कितने का मिलेगा, कम से कम मान के चलेगा पाँच हज़ार के आसपास आएगा एक टीबी का, ठीक है। S S D, S S D, ठीक है, ये लेटेस्ट में आया है। ये लैपटॉप और डेस्कटॉप में दोनों का एक ही साइज आता है, ठीक है, आप दोनों में लगा सकते हैं। इसका दो क्वालिटी आता है, ठीक है। ये देखिए, ये डेस्कटॉप का है और लैपटॉप का भी, लैपटॉप का इसी के साइजवा का आता है, छोटा सा रहता है, लेकिन सिस्टम सेम वही रहेगा उसमें भी, लेकिन इसी साइज का आता है वो भी। लैपटॉप का छोटा रहता है, लेकिन डेस्कटॉप लैपटॉप के लिए SSD बराबर आता है, एक ही साइज आती है, ठीक है। आगे बढ़ें, इसमें और कुछ समझना है?
SSD देखिए, SSD जो है पहले समझिए, एक एक साइड से हम समझाते चल रहे हैं। हार्ड डिस्क की स्पीड स्लो होती है, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। इसमें मूविंग पार्ट लगे हुए हैं, घूमने वाला पार्ट है, और इसमें मूविंग पार्ट नहीं है। इसमें प्लेट लगा हुआ है घूमने के लिए, और यहाँ पे देखिए सब चिप लगा हुआ है, सर्किट लगा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद ये लाइट बहुत ज़्यादा लेता है, यहाँ मोटरों को देना है, इसको भी देना है, प्लेट को भी देना है, तो लाइट थोड़ा ज़्यादा लेता है। ये उसकी अपेक्षा लाइन कम लेता है, ठीक है। ये महंगा पड़ता है, ये सॉरी ये सस्ता आता है, ये महंगा पड़ता है, ठीक है। लेकिन आप इसको अगर अपने COMPUTER में लगा देंगे तो समझ लीजिए कि आप इसमें COMPUTER में अपने लगा दीजिए, इसमें विंडोज लोड कर दीजिए, तो ये इतना तेज़ी से स्टार्ट करेगा। अब सपोज जैसे ये लगा है आपके लैपटॉप में, है ना, तो लैपटॉप में अगर लगेबा तो एम एक अगर लैपटॉपवा के ऑन करबा तो लैपटॉपवा तो और मान के चला कि अगर एक मिनट में ऑन होता ना, ऐसे एक मिनट में ऑन होता, अगर हेके लगौले रबा तो ई मान के चला तीस सेकेंड में ऑन कर दी, ठीक है। मतलब हार्ड डिस्क में अगर विंडोज रखते हैं, लोड कर देते हैं, तो ये समझिए कि लगभग एक मिनट का समय लेता है। और वहीं अगर दूसरे लैपटॉप में अगर SSD लगा करके उसमें आप विंडोज लोड कर देंगे तो वो तीस सेकेंड में जो है ऑन कर देता है। समझ में आ गया? इसकी स्पीड स्लो है, इसकी स्पीड ज़्यादा है, लेकिन इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, इस वजह से इसको बहुत कम लोग खरीदते हैं, इसका प्राइस थोड़ा कम है, ठीक है। आगे बढ़ें, चलिए हम लोग कहाँ पे थे? पेन ड्राइव आप तो जानते ही होंगे, ठीक है। पेन ड्राइव के बारे में बता भी दिए हैं, मेमोरी कार्ड भी जानते ही होंगे आप, चिप जोने में मोबाइल वोबाइल में पहले लगत रहा, आज भी लगल अभी भी, वो तो समझते ही होंगे, वो भी क्या है आपका SECONDARY MERMORY, ठीक है। अब हम लोग समझते, आइए समझते हैं थोड़ा सा केबल के बारे में, ठीक है। इसमें कौन कौन सा केबल, ये देखिए, ये है पाटा और ये क्या है साटा, ठीक है। पाटा केबल जो है पहले लगता था COMPUTER में, हार्ड डिस्क में लगता था। इस साला कितना चौड़ा देखिए, खूब चौड़ा है, बेल्ट नियर चौड़ा ये है ना। और ये जो है साटा है, पतला सा है, ठीक है। ये पहले पुराना जो COMPUTER था उसमें मिलता है, आज भी कोई अगर लोकल मदरबोर्ड खरीदेंगे ना तो उसमें इसका घटवा दिया रहता है लगाने के लिए, लेकिन ये जो है पाटा साटा है, ये लेटेस्ट में है, इसकी स्पीड अच्छी, इसकी स्पीड स्लो है, ठीक है। समझ में आ गया? और कोई कुछ समझना है?
हम पहले बताया, देखिए आप तो मार्केट में दो दो ही चीज़ देखे हैं, CD और DVD, दो ही चीज़ देखे हैं। तीसरा आता है BLU RAY. BLU RAY अभी हमको लग रहा है DVD जब आ गई तो उसके बाद BLU RAY आ गया था मार्केट में, लेकिन अब इसका धीरे धीरे मेमोरी का क्रेज हो गया तो ये धीरे धीरे अब कम यूज होने लगा है, तो इस वजह से ये भी जो है अब नहीं यूज होता है, लेकिन अभी भी खरीदेंगे मिलेगा, ठीक है। इसकी स्पीड भी ज़्यादा रहती है और इसका कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। इसको BLU RAY बोलते हैं, जैसे इसको CD बोलते हैं, इसको DVD बोलते हैं, तो इसको BLU RAY बोलते हैं। समझ आया? ये भी एक डिस्क ही है। और कोई दिक्कत? क्लियर हुआ कि नहीं? चलिए ठीक है। और हम लोग कल अब स्टार्ट करने वाले हैं, पहले अपने थ्योरी से अब चैप्टर पे चलेंगे, ठीक है। तो हम लोग BASIC चीज़ से उठाएंगे, जैसे कीबोर्ड माउस से उठाते हुए पढ़ाई करेंगे, ठीक है। Thank you.